तो भाई यार आप में से बहुत ज़्यादा लोगों के कमेंट आए थे कि भैया Binance के ऊपर आपने फ्यूचर ट्रेड में हमें ट्रेडिंग करना सिखाया है, साथ के साथ हमें यह भी बताया भाई हम कैसे टोकन को सिलेक्ट कर सकते हैं फ्यूचर ट्रेड के बीच में। और वो मैंने आपको बताया था भाई मार्केट में जाके हम डाटा को एनालाइज करके ये सब चीज़ कर सकते हैं। लेकिन अब जो कमेंट्स मैक्सिमम आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं भैया हमें BITCOIN के ऊपर यानी किंग कॉइन है जो हमारा, उसके ऊपर प्रॉफिट बुक करना सिखाइए। साथ के साथ हमें ये भी बताइए भाई हम कैसे तय करें भाई जो कैंडल है वो किस तरह का जाने वाला है, मतलब रेड कैंडल जनरेट होने वाला है या फिर ग्रीन कैंडल जनरेट होने वाला है। तो ये वीडियो पूरे का पूरा BITCOIN के ऊपर रहेगा भाई कैसे आप BITCOIN से प्रॉफिट बुक कर सकते हो, साथ ही साथ आपको लाइव यहां पर दिखाया जाएगा प्रॉफिट बुक करके। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। यहां पर सबसे पहले आपको क्या करना है, ये हमारा मार्केट है, मार्केट में आपको पांच ऑप्शन दिखाई देंगे, फेवरेट का, मार्केट का, डिस्कवर का, स्क्वायर का, साथ के साथ डाटा का। डाटा पे सबसे पहले प्राइस चेंज डिस्ट्रीब्यूशन, यानी यहां पर ये वो चीज शो कर रहा है भाई आज ओवरऑल मार्केट ने कैसा रिएक्ट किया है। तो आपको दिख रहा होगा भाई जो यहां पर कैंडल मतलब ग्रीन कलर बन रहा है वो थोड़ा सा है, रेड कैंडल मतलब या फिर रेड कलर जो बन रहा है वो ज्यादा है, यानी इसका मतलब ये है भाई आज मार्केट ओवरऑल लॉस में रही है, यानी माइनस में रही है, प्रॉफिट बहुत कम दिया मार्केट ने, ओवरऑल लॉस ही दिया। यहां से हमें यह पता लग गया प्राइस चेंज डिस्ट्रीब्यूशन से। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहां पर हीट मैप आ जाएगा। हीट मैप पे आज जो हमें ट्रेड करना वो करना BITCOIN के ऊपर। तो हमारे पास यहाँ पर BITCOIN यूएसडीटी का पेयर आ रहा है, मैं इस पर क्लिक करूंगा, ट्रेड नाउ पे यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूं। तो मैं यहाँ पर ओपन हो चुका है बीटीसी यूएसडीटी का पेयर। नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, मार्जिन। जब मार्जिन मोड रहेगा वो आइसोलेटेड रहेगा, क्रॉस नहीं रहेगा। कारण उसका मैंने एक वीडियो में समझाया, ब्रीफ में वो वीडियो बनाया हुआ था भाई क्या तो क्रॉस होता है, क्या आइसोलेटेड होता है, साथ के साथ यहाँ पर लिमिट क्या होता है, पोस्ट ओनली मार्केट, ये सब चीज उसको बहुत ही डिटेल में समझाया हुआ, वो चेकआउट कर लेना, मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगा आपको। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से आइसोलेटेड में लेंगे, साथ के साथ जो लीवरेज लेंगे वो मिनिमम पांच गुना मैक्सिमम दस गुना हम यहाँ पर लीवरेज लेके चलेंगे। ये मेरा कंफर्म हो चुका है। नेक्स्ट मुझे क्या काम करना है, मुझे कैंडल एनालाइज करना है भाई किस तरह से कैंडल अब रिएक्ट करने वाला है। वो कैसे करेंगे, आपको यहां से जो कैंडल ग्राफ सेट करना है वो करना है लास्ट पंद्रह मिनट का कैंडल ग्राफ सेट। एक बार पंद्रह मिनट का कैंडल ग्राफ सेट करना, फिर दूसरा करना तीन मिनट का कैंडल ग्राफ सेट। दोनों को हम एनालाइज करके ये पता लगाएंगे भाई अब जो ग्राफ है वो कैसा जाने वाला है या फिर कैंडल किस तरह का रिएक्ट करने वाला है, रेड कैंडल या फिर ग्रीन कैंडल। पंद्रह मिनट के चार्ट के अकॉर्डिंग अभी जो करंटली बन रहा है वो बन रहा है ग्रीन कैंडल, यानी यहां पर परचेजिंग चल रही है। लास्ट के तीन मिनट के ऊपर आ जाते हैं। लास्ट के तीन मिनट के ऊपर देखा जाए तो यहां पर भाई परचेजिंग एकदम नीचे से स्टार्ट होकर अप की तरफ जा रही है, यानी यहां पर लगातार परचेजिंग चलती हुई नजर आ रही है। अब यहां पर देखो जिन लोगों ने नीचे परचेज किया होगा यानी इस पॉइंट पे कहीं पर, अब वो क्या करेंगे, इस पॉइंट पे जाके सेल आउट कर देंगे उस चीज को, क्योंकि उनका प्रॉफिट बुक हो रहा है। और सेल आउट होने के कारण भाई अभी जो करंटली पोजीशन है उससे एक या दो मिनट बाद ये डंप डाउन होने की शुरुआत हो जाएगी, क्योंकि जब यहां से प्रॉफिट बुक करेंगे लोग जिन्होंने यहां पर परचेज किया इस पॉइंट पे, वो इस पीक पे जाके सेल आउट कर देंगे, तो वहां से क्या होगा, प्राइस में एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा। इसीलिए जो हम यहां पर ट्रेड लेंगे वो लेंगे सेल की ट्रेड। तो मैं सेल की ट्रेड पे गया, लिमिट की जगह मैंने मार्केट प्राइस जो चल रहा है करंटली उस पर सेलेक्ट किया और सेल शॉर्ट पे मैंने क्लिक कर दिया। ये मेरी यहां पर पोजीशंस आ चुकी हैं, ये देखिए यहां पर।
अब मुझे क्या काम करना है, मुझे यहाँ पर जो प्रॉफिट चाहिए वो चाहिए मात्र पॉइंट फिफ्टी डॉलर का प्रॉफिट। ज्यादा का लालच नहीं करना है, वो मैंने एक वीडियो में बताया भी, लास्ट वीडियो चेकआउट कर लेना भाई। ज्यादा का लालच करोगे साथ के साथ अगर आप लाइव ट्रेड नहीं देखोगे तो आपका लॉस बहुत ही ज्यादा हो जाएगा। वो मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया भी था करके भाई क्या कुछ रहने वाला क्या कुछ रहने वाला नहीं है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जस्ट वेट एंड वॉच करना है। अब हम देखते हैं, अब देखो यहाँ पर प्लस में भी जाएगा माइनस में भी जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ आपको ग्राफ एनालाइज करना आना चाहिए भाई, पंद्रह मिनट का ग्राफ साथ के साथ तीन मिनट का ग्राफ, भाई किस तरह से मार्केट रिएक्ट कर रही है, ठीक है। अब यहां पर क्या है, जैसे मैं समझा चुका भाई, अगर आप मान के चलो आपने परचेज किया बिल्कुल डाउन डाउन पोजीशन पे, जैसे मान के चलो आपने दो डॉलर में कोई परचेज कर लिया, प्राइस चल रहा है दो डॉलर, आपने दो डॉलर में कुछ चीज परचेज कर लिया, अब उसका प्राइस ज्यादा से ज्यादा दस या बारह डॉलर हो जाएगा। आप क्या करोगे, तुरंत उसको नब्बे परसेंट लोग सेल कर देंगे। सिर्फ पांच या दस परसेंट लोग हैं जो उसको रख के रखेंगे, बाकी नब्बे परसेंट लोग उसको सेल कर देंगे। और यही कारण है जब वो सेल करेंगे तो वो जो प्राइस अप जा रहा था, जो कैंडल फॉर्मेशन हो रही थी, वो क्या उल्टी बननी स्टार्ट हो जाएगी, यानी रेसिप्रोकल हो जाएगी, उसकी बिल्कुल अपोजिट बननी स्टार्ट हो जाएगी। जहां पर ग्रीन कैंडल बन रही थी तो वहां पर क्या रेड कैंडल बननी स्टार्ट हो जाएगी जब मैक्सिमम सेलिंग होगी। और दूसरी इंडिकेटर क्या था हमारा, जब हमने मार्केट में डाटा को एनालाइज किया तो डाटा एनालाइज करने के बाद हमें यह पता लग गया भाई मार्केट जो है आज मैक्सिमम डाउनफॉल में गई है, यानी माइनस में गई है, प्रॉफिट बहुत ही ज्यादा कम दिया है। तो हम यहां से दो तीन चीजों से पता लगा सकते हैं भाई अब क्या कुछ करंटली चलने वाला है हमारे पास। बस एक चीज मैं आपको बोलूंगा भाई, आपको क्या लाइव रहना ट्रेड के बीच में। जैसे यहां पर मैं लाइव हूं एकदम ट्रेड के बीच में, जैसे मेरा प्रॉफिट होगा मैं तुरंत इस पोजीशन को क्लोज कर दूंगा। अगर आप लाइव नहीं रहोगे ना, हो सकता है आपका फिर लॉस हो जाए, या फिर उसकी जगह स्टॉप लॉस लगा दो। लेकिन स्टॉप लॉस क्यों नहीं लगाना वो भी मैंने एक वीडियो बताया बनाया हुआ है, क्योंकि देखो स्टॉप लॉस आप लगाओगे, आप क्या करोगे, स्टॉप लॉस सिर्फ माइनस में ही तो लगाओगे। भाई मेरा अगर माइनस जा रहा है, लॉस जा रहा है दो डॉलर या तीन डॉलर का, तो मैं स्टॉप लॉस लगा दूंगा। लेकिन अगर कोशिश मान के चलो भाई आपका प्रॉफिट हुआ, लेकिन प्रॉफिट होने के बाद आपका तीन या चार डॉलर का आप काम में बिजी थे, आपने कोई लॉस पोजीशन नहीं करी, और उसके बाद प्रॉफिट के बाद लॉस होना स्टार्ट हो गया, तो वो थोड़ी दिखाएगा, वो तो कभी अपने आप स्टॉप लॉस जब आपने लगा रखा दो डॉलर का, वो क्लोज हो जाएगी पोजीशन, तो आप सोचोगे यार ये तो लॉस हो गया। तो इसीलिए ट्रेड में लाइव बने रहना, यही मैं हर वीडियोस में अपने यही बताया भाई, लाइव ट्रेड में अगर बने रहोगे तो आपका प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। अगर आप लाइव नहीं रहोगे तो आपका प्रॉफिट बुक नहीं होगा। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब हम क्या है, लाइव बने रहेंगे इस ट्रेड के बीच में, और यहाँ पर देखते हैं भाई क्या कुछ यहाँ पर रहने वाला है इस ट्रेड के बीच में। तो यहाँ पर करंटली अभी जो हमारी पोजीशन है वो पॉइंट ग्यारह डॉलर पे माइनस में चलती हुई नजर आ रही है, पॉइंट फोर्टीन डॉलर। और अगर यहाँ पर लगे आपको भाई नहीं एक डॉलर का लॉस हो गया, दो डॉलर का लॉस हो गया, क्लोज कर देता पोजीशन, तो मैं बताता चलूँ point one point seventy five dollar से लेके लगभग दो डॉलर तक आपको वेट करना है। अगर उसके ऊपर भी जा रहा है प्राइस तब आपको पोजीशन को क्लोज करना, और ये होगा सिर्फ एक या दो परसेंट रेयर चांसेस में। वैसे अगर आपने कैंडल को एनालाइज किया पूरी तरह से फिर ये बिल्कुल भी नहीं होगा ऐसा।
तो भाई ये भी कमेंट आते हैं आपके, भैया ऐसा हो गया, मैंने क्या किया, वेट किया मैंने, मैंने सोचा और ज़्यादा प्रॉफिट लूँगा। तो भाई देखो प्रॉफिट मतलब लालच जो चीज़ है, जितना ज़्यादा लालच करोगे फिर उतना ही आपका नुकसान हो सकता है। हाँ कभी कभार तुक्का जरूर लग सकता है उस चीज़ के बीच में, वैसे मैक्सिमम चांसेस है भाई आपका लॉस ही होगा। हाँ अगर आप पूरा एनालाइज करके, पूरा आप एनालिटिक ग्राफ ग्रुप सब देख के चलो, डाटा डूटा देख के चलो, तब आप लगा रहे हो यहाँ पर ट्रेड कर रहे हो, तब आप हमेशा प्रॉफिट में ही रहोगे। अब यहाँ पर क्या चीज़ है, जस्ट वेट एंड वॉच है। अब हम वेट करते हैं यहाँ पर और देखते हैं इसके प्राइस को क्या कुछ यहाँ पर रहने वाला है। अब देखो पॉइंट सत्रह डॉलर माइनस में चला गया, पॉइंट फोर्टीन डॉलर कोई प्रॉब्लम नहीं है, पॉइंट ट्वेंटी डॉलर। अब हम भी चाहते हैं भाई एक बार प्राइस अप जाए, क्योंकि जब अप जाएगा तो मैक्सिमम लोग उसको सेल आउट करेंगे, जब सेल आउट करेंगे तो प्राइस फिर से डंप डाउन होगा और वहीं पर हम अपना प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। तो मैंने इसके पूरी आपके पीछे की स्ट्रिप बता दी भाई किस तरह से यहाँ पर वर्क करती है ये चीज़ें। यहाँ पर बस हमें वेट एंड वॉच करना है भाई, हाँ प्राइस अब किस तरह से जाएगा, प्लस में कैसे जाएगा, माइनस में। अब आप देखते रहो आपके सामने यहाँ पर, और फिर अपना प्रॉफिट बुक करके हम यहाँ से क्लोज पोजीशन कर देंगे और उसके बाद फिर दूसरे किसी टोकन के ऊपर यहाँ पर चलेंगे मार्केट के बीच में जाके डाटा में। ये हमारा हीट मैप है, यहाँ से हमें शो कर देगा। और अगर आपको जो लोग नए जुड़े हैं मैं उनको बताता चलूँ भाई, अगर आपको ये चेक करना है भाई ट्रेड कौन से टोकन पे की जाए फ्यूचर ट्रेड के बीच में, जरूरी नहीं BITCOIN, क्योंकि ये तो एक स्पेशल वीडियो आया था भैया BITCOIN के ऊपर प्रॉफिट बुक करके दिखाइए। तो यहाँ पर ये मैंने BITCOIN के रिगार्डिंग आपको बताया। अगर आप चाहते हो भाई मैं BITCOIN को छोड़ के कौन सा टोकन सेलेक्ट करूँ, उसकी कैसे प्रोसीजर रहेगा, तो मैं यहाँ पर बता दूं, ये डाटा पे आपको आना है मार्केट में जाके, यहाँ पर जिस टोकन का प्राइस प्लस में सबसे ज्यादा चल रहा होगा हम उस टोकन के ऊपर फ्यूचर ट्रेड करेंगे। जैसे यहाँ पर अकॉर्डिंग टू ये चल रहा है हमारा सबसे ज्यादा पेपे यूएसडीटी का पेयर वन थाउजेंड पेपे यूएसडीटी, जो लगभग चार प्लस मतलब चार परसेंट प्लस में चलता हुआ नजर आ रहा है ये हमारा। तो हम क्या करेंगे, इस पे ट्रेड करेंगे अगर हमें प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा चाहिए फ्यूचर ट्रेड के बीच में। बाकी जो हमारा आज का टॉपिक है उसके अंदर सिर्फ हम BITCOIN के ऊपर ही ट्रेड करने वाले हैं यहाँ पर। तो ये हमारा BITCOIN है, इसके ऊपर हमारी ऑलरेडी ये पोजीशन बुक हुई पड़ी है। और देखो पॉइंट ट्वेंटी टू डॉलर से हम फिर से अब ये रेड कैंडल बननी स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि देखो जब सेलिंग होगी तो सेलिंग होने के बाद ऑब्वियसली प्राइस में डाउनफॉल आएगा और वहां से हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। बस ये क्या है, वेट एंड वॉच का खेल है भाई, आपको क्या है लाइव रहना है, ट्रेड के बीच में क्लोज नहीं करनी है। अगर आप लॉस कराना चाहते हो तो क्लोज कर देना, या फिर स्टॉप लॉस लगाओगे तब भी आप फिर लॉस में ही जाओगे। तो इस चीज़ का मैं पहले भी वीडियोज़ में बताया भाई, इस चीज़ का बहुत ही आपको ध्यान रखना है अगर आप ट्रेड करके प्रॉफिट बुक करना चाहते हो। तो हम वेट वॉच करेंगे यहाँ पर, देखते हैं प्राइस में क्या कुछ रहेगा। पॉइंट ट्वेंटी वन डॉलर पे अभी चलता हुआ नजर आ रहा है माइनस के बीच में। अभी देखो कैंडल ग्राफ थोड़ा थोड़ा डाउनफॉल में जाना स्टार्ट हुआ है, पॉइंट एट्टीन डॉलर हो चुका है मात्र, अब पॉइंट ग्यारह डॉलर रह चुका है। तो ये ये लगा रहेगा, अप डाउन अप डाउन लगा रहेगा, जैसे सेल परचेज सेल परचेज यहाँ पर लगा रहेगा, सेम अप डाउन की पोजीशन यहाँ पर लगी रहेगी। ये देखो यहाँ पर हम देख भी सकते हैं भाई किस तरह से प्रॉफिट चल रहा है, किस तरह से लॉस में चल रहा है यहाँ पर।
और काफ़ी ज़्यादा कमेंट कर रहे थे भैया ये एडजस्ट लीवरेज क्या चीज़ है, इसके बारे में बताओ हमें, स्टॉप लॉस प्रॉफिट लॉस के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ वैसे तो, उसके लिए एक मैंने जो ब्रीफ वीडियो बनाई है उसको वॉच आउट कर लेना भैया, आपको सारे के सारे जितने भी डाउट्स हैं वो सब क्लियर हो जाएंगे वहाँ पर भाई किस तरह से चीज़ें चलती हैं और इनका क्या बेनिफिट हम उठा सकते हैं, कैसे नहीं उठा सकते। और लीवरेज आपको ज़्यादा नहीं लेना, बस इस चीज़ का खास ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप लीवरेज ज़्यादा लोगे तो भाई उतना ही रिस्क फैक्टर बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। ये आपको दिख रहा होगा आर ओ आई, अभी ये मतलब हमारा क्या है, कितना हमारा रिस्क फैक्टर है, पॉइंट ट्वेंटी, मतलब ओवरऑल पॉइंट बीस परसेंट का लॉस अभी दिखा रहा है, पॉइंट फोर्टी वन परसेंट का लॉस अभी दिखा रहा है हमें यहाँ पर। और एक ये लिक्विडिटी प्राइस होता है, लिक्विडिटी प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे, कंफ्यूजन में थे भाई लिक्विडिटी प्राइस का मतलब क्या है। देखो लिक्विडिटी प्राइस का ये मतलब है जो हमने अभी करंटली प्राइस में, जिस प्राइस में हमने सेलेक्ट किया, जिस प्राइस में हमने टोकन खरीदा वो कितना था, sixty seven thousand six thirty six. और लिक्विडिटी प्राइस का मतलब है अगर इसका प्राइस BITCOIN का सेवेंटी फोर थाउजेंड पे पहुंच जाता तो हमारा जितना भी पैसा लगाए वो सब जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है लिक्विडिटी प्राइस हमारा। बाकी यार मैंने उस वीडियो में पूरा ब्रीफली एक्सप्लेन किया है, तो वो वीडियो जरूर वॉच आउट करना। अब हमें जस्ट क्या करना है, वेट एंड वॉच करना है। और दूसरी चीज़ बताते चलो, अभी तो हम देखो हमारा मार्जिन ही देख सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा मार्जिन है क्योंकि ये जस्ट मेरी educational purpose के लिए वीडियो आती है। और बाकी मेरे मेन अकाउंट में अगर आप जाकर चेकआउट करोगे, वो मैंने वीडियो स्टार्टिंग में जितनी वीडियो डाली है वो मेरे मेन अकाउंट से है, उसका चेकआउट कर लेना, तो वहाँ पर हम अच्छा खासा प्रॉफिट बुक करते थे। अब यहाँ पर हमारा थोड़ा मार्जिन है, थोड़े मार्जिन के अंदर ही हम यहाँ पर कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर इतनी जल्दी प्रॉफिट हमारा बुक नहीं हो पा रहा है। और अगर हम थोड़े ज़्यादा मार्जिन से अराउंड फिफ्टी या सिक्सटी डॉलर भी, मिनिमम फिफ्टी सिक्सटी डॉलर गए और उस पर लीवरेज लेते हैं दस गुना, तो लगभग लगभग वो पाँच सौ डॉलर बन जाएंगे। और पाँच सौ डॉलर पर जब हम यहाँ पर ये ट्रेड करेंगे तो ट्रेड होने के बाद हमारा जो प्रॉफिट है वो बहुत ही अच्छा खासा निकल जाएगा यहाँ पे। तो उस चीज़ का भी आपको खास ध्यान रखना है। अब यहाँ पर वेट एंड वॉच का खेल है, जस्ट हमें वेट और वॉच करते हैं, देखते हैं फिर क्या रहता है।
तो देखो गाइस पॉइंट ट्वेंटी सिक्स डॉलर का हमारा प्रॉफिट हो चुका है यहाँ पर, लेकिन हम इसमें वेट करेंगे क्योंकि हमारा जो मेन टारगेट है वो लगभग पॉइंट फिफ्टी डॉलर के आसपास का है। ये मैंने आपको तरीका बता दिया भाई आप किस तरह से यहाँ पर अपना बहुत ही आसानी से BITCOIN के ऊपर आप ट्रेड लेके प्रॉफिट बुक कर सकते हो। बस इस ट्रिक के ऊपर आपको काम करना है और आपकी जितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होगी उतना ज़्यादा आप अपना प्रॉफिट बुक करोगे। अब हमारी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर भी देख सकते हैं भाई, हमारा मार्जिन ही बहुत कम था और ऊपर से हमने लीवरेज ले रखी है, तो इसी कारण जो हमारा प्रॉफिट है वो बहुत कम हो रहा है यहाँ पर। लेकिन मेन चीज़ है भाई प्रॉफिट बुक हो रहा है यहाँ पर, लॉस में नहीं जा रहा है। बस ये चीज़ आपको मेन समझानी थी इस वीडियो में, तो होप सो आप समझ चुके होंगे। और ये देखिए पॉइंट थर्टी फाइव डॉलर का भी प्रॉफिट हो चुका है। अभी मैं थोड़ा सा वेट करूंगा क्योंकि हमारा जो मेन टारगेट है वो पॉइंट फिफ्टी के आसपास का है। जैसे पॉइंट फिफ्टी के आसपास पहुंचेगा मैं इसको यहाँ पर क्लोज कर दूंगा अपनी पोजीशन को। तो यहाँ पर क्या मैं पहले बता चुका भाई हमारे जो मार्जिन है वो बहुत कम है, इसी कारण यहाँ पर मात्र पॉइंट थर्टी फोर, आप देखो पॉइंट फोर्टी टू डॉलर का हमारा प्रॉफिट हो चुका है, पॉइंट फोर्टी वन डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है।
तो मैं अभी क्लोज कर देता हूँ अपनी ट्रेड को यहाँ पर, क्योंकि पॉइंट फोर्टी सेवन डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है। और जो मैं समझाना चाहता था इस वीडियो के माध्यम से, होप सो आप समझ चुके होंगे। और ये देखो ग्राफ भी देखो अभी डाउन पोजीशन में जा रहा है। अगर मैं वेट करूंगा ना और ज़्यादा ग्राफ डाउन पोजीशन में जाएगा, यहाँ पर और ज़्यादा मेरा प्रॉफिट चला जाएगा, लेकिन मुझे रिस्क नहीं लेना, रिस्क नहीं लूंगा। इससे पहले मैं क्या क्या करूँगा, क्लोज कर देता हूँ कंफर्म, और यहाँ पर क्लोज कर दिया अपनी पोजीशन को। तो हमारा जो मेन टारगेट है उसके आसपास ही रीच करना है। अगर आपको समझ आ गया तो लाइक कर देना, नहीं समझ आया तो कमेंट कर देना मुझे। मिलते हैं।